च्रॉनिक इयर इन्फेक्शन, बार बार कान खराब होना। यस दोस्तों, बात करते हैं myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon, JaipurDoorbeenHospital। दोस्तों, chronic ear infections, हर आदमी अपने ईयर को क्लीन रखना चाहता है, बट बहुत बार, आ, ईयर के अंदर जो है वो क्रॉनिक इन्फेक्शन होता है। बात करते हैं ये क्यों होता है। क्रॉनिक ईयर इन्फेक्शन मतलब आपको बार बार ईयर के अंदर हो सकता है आपके अंदर ईयर में डिस्चार्ज हो, हो सकता है बार बार आप इचिंग से परेशान हो, हो सकता है you have a decrease hearing या कोई ब्लीडिंग है, वो जो बार बार आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ रहा है, that is the chronic ear infection. दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि उसका क्या कारण हो सकता है। जो कॉमनेस्ट जो रीज़न है क्रॉनिक ईयर इन्फेक्शन का, वो दोस्तों बहुत बार ईयर वैक्स फॉर्मेशन है, ईयर के अंदर फंगस लगना है। आपके अगर ईयर के अंदर वैक्स है और उसको हमने क्लीन नहीं किया तो जब नमी होती है या वैक्स के कारण जो हमारे कैनाल में जो इचिंग होती है, उस इचिंग को करने के लिए हमने ईयरबड, पेन, पेंसिल जब कान में हम डालते हैं, because these things are not sterile, so उससे वहाँ पे फंगस क्रिएट हो गया। फंगस क्रिएट होने के बाद में वहाँ पे जो है वो, अ, उसके कारण इन्फेक्शन क्रिएट हो गया। अब दोस्तों, फंगस एक ऐसा प्रॉब्लम है, बहुत फंगल स्पेरूल्स छोटे होते हैं कि उसको जब तक प्रॉपर क्लीन नहीं किया जाता वो बार-बार पेशेंट को होता है। सो, एक तो ये इंपॉर्टेंट रीजन हो गया। इसके अलावा बहुत बार क्या है कि हमें पता नहीं होता, व्यक्ति को पता नहीं होता कि उनका जो कान का पर्दा है उस कान के पर्दे में होल होता है, परफोरेशन होता है। तो जो हमारा बैरियर है, हमारा पर्दा क्या करता है, जो हमारे इन्फेक्शन है, जो बाहर का जो बाह्य एनवायरमेंटल जो गंदगी और इन्फेक्शन है उसको प्रिवेंट करता है। तो जब ये कान का अंदर इन्फेक्शन जो है उसको प्रिवेंट करने के पर्दे में होल है तो हमें बार-बार इन्फेक्शन होगा। इसके अलावा व्यक्ति की खुद की जो है कोई आदतें या मेंटल रिटार्ड पेशेंट है जो नॉर्मल हाइजीन नहीं रख रहा। एंड एक क्रॉनिक ईयर इन्फेक्शन का रीजन एक ये होता है कि कहीं ऐसे एटमॉस्फेयर में काम कर रहे हो जहाँ पे बहुत पॉल्यूशन है या बहुत ज़्यादा डस्ट है, तो भी ईयर के अंदर क्रॉनिक इन्फेक्शंस के चांसेज आपको कंटिन्यू होते हैं। अब बात करते हैं इसका मैनेजमेंट क्या है। दोस्तों, जब कोई पेशेंट ईयर प्रॉब्लम लेके आता है तो first we just get the history of the patient. उसको पूछा जाता है कि भाई आप क्या काम कर रहे हो, आपको कब से ये प्रॉब्लम है। उसके बाद एंडोस्कोप या ऑटो एंडोस्कोपी जिसको बोलते हैं, एक दूरबीन डाल के उसको तुरंत एक बार देख लिया जाता है कि आपके वैक्स तो है नहीं, या कोई फंगस तो नहीं है, या हमारे कान के पर्दे के अंदर होल तो नहीं है। जो भी उसका कारण होता है, वैक्स है तो वैक्स को क्लीन किया जाता है, फंगस है तो फंगस को जो है क्लीन करके उसमें ऑइंटमेंट लगा के उसकी ड्रेसिंग की जाती है, और अगर आपके पर्दे में होल है तो उस पर्दे के होल को ठीक किया जाता है।
दोस्तों, बहुत बार क्या है कि पेशेंट कहता है सर मेरे को दवाई से ही ठीक कर दो। अब अगर कान के पर्दे में छेद है और उसके कारण बार बार आपको ईयर में इन्फेक्शन हो रखा है तो उसमें मेडिसिन का रोल नहीं होता, उस बैरियर को ठीक करना पड़ेगा। एक दीवार में होल है और गंदगी को प्रिवेंशन करने के लिए उस होल को बंद करना पड़ेगा। तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार, डॉक्टर ने अगर ये बताया तो उसकी सलाह अनुसार उस होल को भी हमें क्या है, ठीक कराना पड़ेगा। और उसमें डरना नहीं है। आजकल बड़ी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिसमें दूरबीन से अंदर के अंदर ठीक कर दिया जाता है, कान के पीछे कहीं चीरा लगाने की ज़रूरत नहीं है, जिससे आने वाले और समय में और दुष्परिणाम भी नहीं है। सो च्रॉनिक इयर इन्फेक्शन के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि डॉक्टर ने जो डायग्नोसिस बनाया और बना के उसमें जो ट्रीटमेंट है उसको भी ठीक किया। दूसरी जो है वो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि कान के अंदर जो है वो आपको बार बार जो है वो अंदर ईयरबड, पेन, पेंसिल्स वो आपको कभी नहीं डालनी चाहिए। वो आपको जो है वो गॉड ने एक सिस्टम बनाया है कि वैक्स बनता है, अपने आप आता है, क्लीन होता है और समय समय पे डॉक्टर को दिखा के क्लीन कर लेना। So these are very important informations दोस्तों, you can share to your friends and family and colleagues just to create awareness regarding the chronic ear infections. आपका कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, definitely you can put my comment box, I will reply. Thank you.